Hello guys, welcome back to ComicHind. हम आ चुके हैं eternals के सेवन्थ पार्ट में, तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि हम पिछले वाले एपिसोड्स में देख चुके हैं, eternals को पता चलता है कि जब वो दोबारा से जिंदा होते हैं तो उसके लिए एक मनुष्य की मौत होती है। ये सुन के वो बहुत ज्यादा दुखी हो गए, तो उन्होंने eternals की मुख्य सोसाइटी को छोड़ने का फैसला किया। वो चले गए लीमूरिया में, जो कि सिटी है डेविएंट्स की। वो ये जानना चाहते हैं कि वो चेंज हो सकते हैं या नहीं। thanos अभी भी खुला घूम रहा है और उसके साथ ड्यूरिग है, तो आगे कुछ काफी बड़ा होने की संभावना है। तो ये सीन है लिमोरिया का। यहाँ मशीन हमें बताती है, चिल्लाने की आवाजें सुन के टोलाऊ अपने नाइटमेयर से जाग गया। जब वो उठा तो उसे ऐसा लगा कि वो उन लोगों के साथ फंस गया है जिन्होंने उसके जैसे मिलियन लोगों का कत्ल किया है। उसे लगा कि ये सपना है, बट ये तो सच था। उसकी गर्लफ्रेंड जो कि एक एटर्नल है, वो अपने दोस्तों को साथ लेके आई है। वो उसको ना भी नहीं कह पाता क्योंकि इसके पीछे भी काफी कारण है। बट जिस आवाज ने उसको उठाया वो उसके साथियों की थी, जिनको पता चल गया है कि उसके पास कोई आया है। वो डीविएंट कहते हैं, देखो ये तो वही है, eternals को मौत मिलनी चाहिए। तो किंगो कहता है, इकारिस को भी अभी जाना था। वो थैना को कहता है, तुम लेफ्ट में जाओ, मैं बड़े वाले को संभालता हूँ। तो वो कहती है, नहीं किंगो, हम तो यहाँ अपना वे चेंज करने के लिए आए हैं ना, इनको खत्म करना तो उसके ऑपोजिट होगा। तो किंगो कहता है, ये कहना आसान है, शांति कैसे हो सकती है अगर वो तुम्हें सामने से काटने के लिए आए। अभी वहाँ कोई आता है, वो कहता है, मेरे लोगों शांत हो जाओ, तुम्हें कानून को अपने हाथों में लेने की नीड नहीं है, क्योंकि करो ही कानून है और वो यहाँ पहुंच चुका है। तो थैना उसको कहती है, तो यहाँ तुमने वापस काबू पा लिया है। वो कहता है, उतना तो पा लिया है जितना अभी तक किसी ने नहीं पाया होगा। किंगो कहता है, तुम्हारा सिंहासन तो अच्छा है। तो वो कहता है, थैंक यू। लोगों को बताना आवश्यक होता है कि किंग कौन है और तुम्हारे यहाँ आने से मेरी कोई हेल्प तो नहीं हुई। अभी मैं सोच सकता हूँ कि उन म्यूटेंट्स को कैसा लगता होगा जब वो सेंटेनियल रोबोट उनके आइलैंड में आते होंगे। तो थैना कहती है, तुम चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें समझाती हूँ। तो वो कहता है, मुझे नहीं लगता थैना कि तुम एक अच्छी दूत हो, मेरा दिल टूटा है, तुम्हें थोड़ा जेंटल होना चाहिए। मुझे लगता है कि ये तुम्हारा नया बॉयफ्रेंड है, तो हम सबके लिए अच्छा होगा कि मैं सरसी को साथ लेके जाऊं। तो क्या चले हम हम इसका वे ढूंढते हैं कम खून खराबे से। तो यहाँ मशीन हमें बताती है कि इसके और थैना के बीच में संबंध रह चुके हैं। तो लाउ को भी पता था कि डिविएंट डिक्टेटर की एक्स को डेट करना अच्छा नहीं होगा। वो एक आर्टिस्ट है, वो आइडियाज को बनाता है, बट सभी आइडिया सही भी नहीं होते। तो यहाँ सरसी उसको सब बताती है। तो वो कहती है, मैं तुम्हें शॉर्ट में ये बताऊं कि हम चेंज होना चाहते हैं। हमें पता है कि ये पोजीशन थोड़ी सी नाजुक है, एक दो निकाले हुए तो मॉब से अलग होते हैं, बट हम काम के होंगे। तो वो उसको कहता है, तो तुम ऐसा कहो कि तुम्हें अपनी गलती का एहसास है, ऐसा लगना चाहिए कि यहाँ तुम भीख मांगते हुए आए हो, हमें कुछ सिंबॉलिक हम्बलिंग करनी होगी।
जैसे कि तुम्हें झुकना होगा, घुटने टेकने होंगे, वैसा कुछ। मुझे माफ करना, मुझे पता है ये डिग्निटी वाला काम नहीं है, बट यही ऑप्शन है। पॉलिटिक्स एक गंदा काम है, खासकर यहाँ। तो वो कहती है हाँ मैं समझ सकती हूँ, हम तुम्हारी पॉलिटिक्स के बारे में और भी ज्यादा जानना चाहेंगे ताकि पता चले कि ये हमारे वाले से कैसे अलग है। तो वो कहता है एक और कंडीशन भी है, जब ये सब हो जाएगा तो तुम्हें मेरे साथ डिनर के लिए जाना होगा। तो वो कहती है मुझे नहीं लगता ये अच्छा आइडिया होगा। वो कहता है मुझे भी पता है कि ये अच्छा आइडिया नहीं होगा, बट चलो इसको होने दो। मुझे तो बताया गया था कि यहाँ पे छह eternals हैं, बट यहाँ तो बस तीन हैं, बाकी के कहाँ हैं? तो वो उसको बताती है इकारिस, फैस्तोस और स्प्राइट वो किसी और काम में लगे हैं। तो यहाँ इकारिस टॉबी की कब्र के सामने खड़ा होता है। वो कहता है मुझे माफ कर दो, मैं फेल हो गया। तो स्प्राइट उसको कहती है मुझे पता है ये काफी भयानक था, बट इसमें तुम्हारी गलती नहीं है। तो वो उसको कहता है बट मुझे चेतावनी दी गई थी। तो स्प्राइट कहती है तुमने तो एक विजन देखा था, तुम जानते हो ये किसी काम के नहीं होते, तुम्हें वो दिखाया ही नहीं जाता जिसको तुम बदल पाओ। तो फैस्तोस भी उसको कहता है तुम मुझे ही देख लो, मैं चाहता था कि और मनुष्यों की मौत ना हो, बट इसके लिए और की मौत भी हो गई और हमने thanos को भी खुला छोड़ दिया। आगे बढ़ने का एक ही वे है कि बदलाव किया जाए और कुछ बेहतर बना जाए। मेरे पास कोई भी ऑप्शन नहीं है, मुझे अपने काम में लगना होगा जब तक मैं thanos को ढूंढ ना लूं। तुम खुद का भी तो देखो, ऐसा हो ही नहीं सकता था कि तुम वहां पे ना आते दिन को बचाने के लिए, चाहे इसमें कितना भी रिस्क क्यों ना होता। तो इकारिस कहता है ये रिस्क तो ठीक है, बट जल्दी से कुर्बानी देना अच्छा नहीं था, मुझे अभी जाना होगा। तो स्प्राइट उसको कहती है तुम या तो कोई स्टूपिड करने वाले हो या कोई हीरोइक। तो वो कहता है मुझे नहीं पता, टोबी के माता पिता को पता होगा। तो वो टोबी के घर के पास पहुंचता है, तभी उसके पीछे कोई आता है जो उसको कहता है तुम हीरो मत बनो, तुम्हें अभी तक सीख जाना चाहिए था, जब ऐसा होता है तो तुम लोगों को मरवा देते हो। तो मशीन हमें बताती है Jack of the knives of the tricks, ये eternals के क्राइम लॉर्ड में से एक है। तो इकारिस उसको कहता है मैं इस मूड में नहीं हूँ कि तुम मेरा मजाक उड़ाओ, तुम्हें इस मैटर में क्यों दिलचस्पी है, मैं तो यहाँ उनको उनके बच्चे की सच्चाई बताने आया हूँ। तो जैक उसको कहता है और मैं तुम्हें ये बताने आया हूँ, तुमने ऐसा किया तो वो भी खत्म हो जाएंगे। तो वो कहता है क्या? तो जैक कहता है जिसको भी तुम बताओगे वो खत्म हो जाएगा, तुम ये टीवी में जाके बताओगे तो तुम मुझे वहां पाओगे तुम्हारे शब्दों के साथ पॉइजन लगाते हुए, जो मनुष्यों के माइंड में छेद कर देगा। तुम ऐसी गुप्त बातें किसी को भी नहीं बता सकते, इससे और भी ज्यादा मसले हो जाते हैं। तो इकारिस उसको कहता है एक तो तुम मेरे साहस का मजाक उड़ाते हो और ये बातें कहते हो मेरे फेस पे, तुम्हें लगता है तुम मुझे रोक पाओगे अगर मैं तुम्हारा सर ही उखाड़ फेंकूं? तो जैक कहता है उसके लिए तुम्हें मुझे पकड़ना होगा जो कि बहुत ही मुश्किल है। सेकंड ये कि तुम्हें मुझे खत्म करना होगा, या तुमने जो भी सीखा था तुम भूल चुके हो। तो वो जैक को कहता है तुम इसमें मत पड़ो, तुम यहाँ हो क्यों? तो जैक उसको कहता है मुझे नहीं पता तुमने एक मनुष्य की मौत का इतना बड़ा हल्ला क्यों मचाया है, उसकी जगह कोई और आ जाएगा। दो साल पहले वो कितने थे और तुम अभी देखो, बट तुमने सही कहा, मुझे कोई भी परवाह नहीं है। वैसे भी तुम्हें पता है ये सब कैसे होता है। किसी ने मुझे अच्छा पे किया तो मैं परवाह करने लगूंगा। जल्दी ही मिलेंगे। और वो वहां से गायब हो जाता है। अभी टॉबी की मॉम आ जाती है। वो कहती है तुम यहाँ क्यों हो? तो इकारिस उसको कहता है मैं यहाँ माफी मांगने के लिए आया हूँ। मैं आपको आपके बेटे की डेथ के बारे में नहीं बता सकता, मैं उसको बदल नहीं सकता, बट मैं आपके लिए यहाँ हूँ। इन केस कभी भी आपको कोई हेल्प चाहिए मुझे बुला लेना, मैं आ जाऊंगा। तो यहाँ मशीन हमें बताती है इकारिस को ऐसा लगा कि जैक ने उसके साथ ब्लफ खेला है, बट जैक के साथ कभी भी ब्लफ नहीं होता, वहां तो उसे बस एक नाइफ मिलेगा। यहाँ टॉबी की माँ के आंसू आते हैं। वो सोचती है, एक लंबी सांस खींचती है, उसका गुस्सा फूट जाता है। उसने ऐसा कुछ कहा, जब उसके आंसू सूख जाएंगे तो उसको इसका पछतावा होगा, बट उसके शब्द इकारिस को अच्छे लगे और वो वहां से चला जाता है। तो ये सीन है मशीन की सब स्पेस टनल की गहराइयों का। तो यहाँ thanos कहता है तो मैं उससे अभी आजाद हो गया हूँ, बट पूरी तरह से नहीं। तो ये सब क्या है ड्यूरिक? तो वो thanos को कहता है तुम्हारा सवाल तो अच्छा है, इसका लंबा जवाब तो ये है कि फैस्टोस को अभी ये नहीं पता कि फेल सेफ को कैसे एक्टिवेट करना है जो उसने तुम में लगाया था, बट तुम अभी भी उसके वो फ्रैंकेनस्टाइन हो जिसको उसने बनाया है। क्या तुम्हें एक नई बॉडी चाहिए? इसके लिए तुम्हें मशीन से दोबारा जुड़ना होगा। तो thanos कहता है हाँ, क्या ये तुम कर पाओगे? नई बॉडी से काफी दिक्कतों का हल हो जाएगा। क्या पता फैस्टोस को वो फेल सेफ का याद आ जाए। वो एक समझदार पागल है, अभी उसे लगता है कि उसने गुनाह किया है, वो इसके लिए कोई वे ढूंढेगा। तो वो कहता है देखो thanos, मैं बातों को घुमाता नहीं हूँ, मैंने किसी याद को डिलीट किया है तो वो डिलीट ही रहेगी, बट आपको दोबारा से कैसे बनाना है इसके बारे में मुझे कुछ नहीं पता। क्या ये एक साइंटिफिक टास्क है या कोई और भी इसको कर पाएगा, या इसके लिए कोई प्रीस्ट लगेंगे, मुझे नहीं पता। तो मैं आपको एक सोल्यूशन देता हूँ, अगर आप प्राइम इटर्नल बन जाते हो तो आपके पास ये करने का हक होगा, या आप किसी से जबरदस्ती भी ये करवा सकते हो। तो thanos कहता है क्या तुम्हें लगता है ऐसा होगा, शेम ऑफ टाइटन को वो चुनेंगे? तो ड्यूरी कहता है वो लोग जल्दी ही एक यूनिमाइंड बनाने वाले हैं ताकि किसी को चुना जा सके। उन्हें लगता है कि ये बहुत ही सिंपल होगा, जोरस को कोई चैलेंज करने वाला भी नहीं होगा। तो thanos उसको कहता है कुछ टाइम से तो मैंने eternals के खून करने का काम किया है, क्या वो मेरे लिए वोट करेंगे? तो वो कहता है देखो मैं किंगो के जैसे रोमांटिक नहीं हूँ, ना ही सरसी के जैसे शौकीन हूँ। जब से हमने डील की है मैं ऐसे ही फालतू में नहीं बैठा था, क्योंकि मेरे पास तो काफी टाइम था, बट फिर भी ये काफी नहीं होता। बट मैंने कुछ मूव बनाए, तो आप इस डायग्राम को देखो तो मैं आपको समझाता हूँ। तो यहाँ उसने बताया है कि वो कैसे इलेक्शन को मैनिपुलेट करेगा। वो thanos को बताता है कि उसको और जोरस को कितनी वोटें पड़ सकती हैं किस जगह से। जैसे कि वो बताता है कि ओलंपिया में वोट पड़ेंगी जोरस को 18, या हम कह सकते हैं 14 17। पोलेरिया में 6 वोटें पड़ सकती हैं thanos को। दी ओशियनिक वॉच में 6 वोटें पड़ सकती हैं thanos को। सेलेस्टिया और एक्सक्लूजन में किसी को भी कोई वोट नहीं पड़ने वाली। टाइटोनस में से शायद किसी को एक वोट पड़ जाए। दी ज्ञान सिस्टर्स में से किसी को भी वोट नहीं पड़ने वाली। दी ट्रिक्स में से 4 वोटें पड़ सकती हैं thanos को। The forgotten, the hex, location unknown, Damocles foundation, इनमें से किसी को भी कोई वोट नहीं पड़ने वाली। तो उसके बाद बचता है thanos.
आपकी एक वोट तो आपके लिए होगी। तो ऐसे जोरस का टोटल बनता है 14 18, thanos का टोटल बनता है 17 18। तो इन शॉर्ट मैं आपको बताता हूँ, जो कभी भी वोट नहीं करते वो वोट करने वाले हैं, जो हमेशा वोट करते हैं वो वहां होंगे नहीं, तो काफी चांस है कि आप जीत जाएंगे। तो हम पहले सवाल पे जाते हैं, क्या होगा जब आप एटर्नल प्राइम बन जाएंगे? तो उसका जवाब ये है कि जो भी thanos चाहेंगे। तो thanos कहता है इसमें तुम्हें क्या मिलेगा, तो इसमें तुम्हारा क्या फायदा है? तो वो कहता है मिलियन सालों पहले मैं बड़े बड़े लीडर्स के पीछे खड़ा था, बट उन सब ने मुझसे हेट की। टाइम के साथ उनकी महानता भी खत्म होती गई। मैं थोड़ा थोड़ा करके रैंक आगे बढ़ता गया। जो एक स्नेक है उसको क्या चाहिए होगा ना, वो यही चाहेगा कि वो किसी महान आदमी के कंधों पे खड़ा हो। तो thanos कहता है चलो ठीक है, eternals को उनका पहला काबिल किंग देते हैं। तो मशीन हमें बताती है ड्यूरिक का जो सच होता है उसके आसपास झूठ भी लिपटा होता है। उसने फेस्टोस के दिमाग से वो याद तो मिटा दी जिससे thanos को तबाह किया जा सकता था, बट उसने उसको खुद के लिए कॉपी किया। वो भी thanos को कभी भी खत्म कर सकता है। तो यहाँ सरसी वापस आती है, वो कहती है क्रो हमारी बात को समझ गया है। तो वो देखती है टोलाओ ने स्टैचू बनाया होता है। वो कहती है ये तो बहुत बढ़िया है। वो कहता है thank you, ये खत्म ही होने वाला है। तो किंगो कहता है इस चीज को देखो सरसी, जो थेना है वो सेकेंडरी एडमेंटियम एलॉय है, दी टोलाओ एक मीट है। तो वो उनको कहता है जो आर्ट है वो एटर्नल भी हो सकता है, लेकिन ये नहीं होना चाहिए। मेरा आर्ट सुंदर है और भयानक है लाइफ के जैसे। तो सरसी कहती है तुम इतने शांत कैसे हो? तो वो कहता है ये आर्ट की वजह से है, यही वो चीज है जिसकी कोई सेंस बनती है, आर्ट एंड लव की। इसको खत्म होने में एक दिन बचा है, तुम सभी इनवाइटेड हो इसको देखने के लिए। मुझे इसमें ध्यान लगाना होगा, जब ये हो जाएगा तो मैं ऊपर आ जाऊंगा। आर्ट एंड लव ही है जो मैटर करता है, तो जितना हो सके मैं इसको पाना चाहता हूँ, जितने भी टाइम के लिए मैं बचा हूँ। तो ये सीन है दी चैम्बर ऑफ यूनिमाइंड का। तो यहाँ डोमो जोरस को कहता है इकारिस और दी हीरो यूनिट यहाँ नहीं आने वाले, यहाँ सरसी भी नहीं है, उसने उनको चेतावनी दी होगी, बाकी लोग भी मिसिंग हैं, तो बहुत ही कम लोग हैं, हमें इसको पोस्टपोन करना चाहिए। तो जोरस कहता है नहीं, सबको अधिकार और तेजी से मूव करना चाहिए, ये बीस हजार सालों जैसा नहीं है, अपनी नॉलेज से वो खुद को नुकसान पहुंचा सकते हैं, खासकर सरसी जब उनके साथ है। तो यूनिमाइंड बनाओ। तो यहाँ ड्यूरिग और thanos भी पहुंच चुके हैं। thanos कहता है ये क्या है मुझे बताओ। तो वो बताता है हम एक साथ जुड़ते हैं, हम लव और यूनिटी की एक आत्मा बन जाते हैं, ये बहुत ही अच्छा होता है, ब्ला ब्ला ब्ला। तो यहाँ वो कहते हैं हम हैं eternals. तो मशीन हमें बताती है यहाँ जोरस एक कैंडिडेट है, उसे कॉन्शियसनेस के फ्लड में मंजूरी चाहिए। अभी उन सबको पता चला कि एक और कंटेंडर आया है जिसने वादा किया है आजादी का, चेंज का, ग्लोरी का, जिसने उनको याद दिलाया कि उनके गॉड ने उनको छोड़ दिया है, जिसने वादा किया कि वो उनका नया गॉड बनेगा जो उनको आजादी देगा। जोरस को भी पता चल गया कि ये क्या हुआ है। कुछ ने thanos को रिजेक्ट किया, बट अभी भी उसके पास चांस बना है। उसने खुद को वहां से आजाद किया। तो तभी वहां से आवाज आती है, हम सभी वन माइंड हो चुके हैं, प्राइम एटर्नल thanos का स्वागत है। जोरस कहता है ये तुम क्या कर रहे हो, और वो उस पे हमला करता है। तो thanos कहता है क्या तुम भूल गए हो, ये पिछले हफ्ते की तो बात है, तो चलो मैं तुम्हें याद दिलाता हूँ, मैं तुम्हारा खून करने वाला हूँ अंकल। और वो उसको पीटता है। thanos कहता है मैं कभी भूल जाता हूँ कि पॉलिटिक्स तुम्हारी आत्मा को कैसे ताजा कर देती है। वो चिल्लाता है मैं हूँ अभी प्राइम एटर्नल, मेरा अभी मान सम्मान होगा, ये एक नया युग है, मैं तुम सभी को आजाद करूंगा। तो मशीन हमें बताती है वहां सभी उसके गुणगान करने लगे। कुछ ने सच में किया तो कुछ ने डर में किया, कुछ ने अपने दोस्तों को बताया जो वहां नहीं आए। आतंक और ब्लेम फैल गया। तो यहाँ ड्यूरिक thanos को कहता है बहुत अच्छे माय लॉर्ड ने बहुत अच्छा काम किया, कुछ लोगों का अभी भी दोबारा से जन्म होना बाकी है, मैं कहता हूँ कि उनको कुछ टाइम के लिए एक्सक्लूड कर देना चाहिए ताकि हम उनको नई सच्चाई बता सकें। मुझे लगता है मेरे पिता भी चुप नहीं रहेंगे, जैसे कि जोरस ने आपका ऑर्डर नहीं माना, हम इसको संभाल लेंगे। तो जैसा कि आप जैसे महान आदमी ने कहा था कि अभी क्या, तो thanos उसके सर को पकड़ते हुए कहता है सबसे पहले तो ये, तुम्हें क्या लगा था कि मुझे नहीं पता होगा कि तुमने जो फेस्टोस के माइंड में से डिलीट किया है उसकी कॉपी बना ली होगी, तुम सभी ऐसे घमंडी होना। और वो उसके सर को ही फोड़ देता है। वो वहां से जाते हुए कहता है तो तुमने पूछा था इसके बाद क्या, तो एक पागल ने कभी कहा था जो भी thanos चाहेगा। तो गाइस इसी के साथ हमारा ये पार्ट खत्म होता है। हम भी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।